हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। Cbse board examinations 2022 term two से रिलेटेड एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हमें मिली है, एक बड़ी अपडेट है। जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि अभी हाल ही में cbse ने एक सर्कुलर निकाला था जिसमें उन्होंने ये जानकारी दी है कि 26 अप्रैल से Cbse Term 2 की एग्जामिनेशन शुरू हो जाएगी। तो cbse ने जैसी ये डेट, एग्ज़ाम की जो डेट है वो निकाल दी, उसके बाद से ही स्टूडेंट्स और पेरेंट्स ये लगातार मांग कर रहे हैं कि Term 2 एग्जामिनेशन को कैंसिल करके इंटरनल असेसमेंट के आधार पे नंबर दे दिया जाए। तो एक बड़ी अपडेट है और ख़ास करके ये उन स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा यूज़फुल है, ज़्यादा उनके लिए एक गुड न्यूज़ है जो चाहते हैं कि एग्जामिनेशंस नहीं हो और एग्जामिनेशंस कैंसिल हो जाए। तो हम पूरे न्यूज़ को पढ़ते हैं और सभी चीज़ों को अच्छे से समझते हैं। देखो, इसमें लिखा गया है कि the Central Board of Secondary Education has, यानी जो cbse है, अनाउंसमेंट अनाउंस की है डेट्स क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के Term 2 एग्जामिनेशंस की, ठीक है। The term two exams will be held from April 26। April 26 से Term 2 एग्जामिनेशन होनी है, ऐसा जो अनाउंसमेंट है वो cbse ने ऑलरेडी कर दिया है। और ऐसा इसलिए उन्होंने किया है ताकि स्टूडेंट्स इस पर ध्यान दें और इस पर फोकस करें और अपनी तैयारी को करें, और जो भी जैसे डिमांडिंग अभी चल रही है तो वो डिमांड आगे ना करें और वो सतर्क हो जाए कि हमारी एग्जामिनेशन होनी है। बट स्टूडेंट्स ये चाह नहीं रहे कि एग्जामिनेशन हो। आगे इसमें दिया गया है कि meanwhile the Council for the Indian School Certificate Examination, यानी कि जो C I S C E board है वो भी बहुत ही जल्दी जो है अपने एग्जामिनेशन की डेट को बता देंगे। और ये भी हाई चांसेस है कि वो भी जो भी एग्जामिनेशन की जो डेट है या फिर जो भी डेट शीट वगैरह है वो अप्रैल के लास्ट वीक में ही एग्जामिनेशन करवाए, जैसा कि cbse कर रही है, ठीक है। अब देखो यहाँ से इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या दिया गया है, the Supreme Court on Monday agreed to hear a plea which seeks the cancellation of physical exams for class 10th and 12th to be conducted by all state boards, CBSE और ICSE। देखो यहाँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ दिया गया है कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो मंडे को यानी कि आज एग्री कर लिया है, यानी कि एक्सेप्ट कर लिया है कि जो भी आ, मांग लोग कर रहे थे एग्जामिनेशन को कैंसिल करने को लेके, तो उसको जो है वो cbse ने एक्सेप्ट, अभी फ़िलहाल cbse मैं बोल रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट ने उसको एक्सेप्ट कर लिया है, ठीक है। तो फ़िलहाल अभी सी जो सुप्रीम कोर्ट है वो उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है। अब इस पर सुनवाई होगी और उसके बाद फिर फैसला लिया जाएगा कि एग्जामिनेशन होनी है या फिर नहीं होनी है। तो जो भी इंफॉर्मेशन आएगा वो मैं आप लोगों को दे दूंगा, ओके। देखो इसमें लिखा गया है the Chief Justice of India N V Ramana accepted the request. यहाँ पे जो चीफ जस्टिस हैं एन वी रमन, उन्होंने ये एक्सेप्ट किया है। Okay, made for the urgent listening of the writ petition saying the matter will now be heard before the bench of justice A M Khanwilkar. तो यहाँ पे जस्टिस का भी नाम दिया गया है कि किनके उपस्थिति में कौन जस्टिस हो जस्टिस होंगे और उनकी उपस्थिति में जो है आप जो भी ये है वो उसकी जो सुनवाई है वो होगी। ठीक है, तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट और एक गुड न्यूज़ है उन स्टूडेंट्स के लिए जो चाहते हैं कि एग्जामिनेशन नहीं हो, और जो भी इंफॉर्मेशन हमें आगे मिलेंगी तो वो मैं आप लोग को दे दूंगा। फ़िलहाल अभी की जो लेटेस्ट अपडेट्स मुझे मिली थी वो मैंने आप लोग को दिया हुआ है, आगे जो भी होगा मैं आप लोग को बता दूंगा। तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.